Hello friends, welcome to my channel R Y knowledge point. Friends, आज हम TGT home science 2005 का क्वेश्चन पेपर सॉल्व करेंगे। तो वीडियो को पूरा देखिएगा, एक ही वीडियो में हम पूरा पेपर सॉल्व करेंगे। इसमें 125 क्वेश्चन होते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। पोषण क्या है? पोषण एक प्रक्रिया है जिसमें शरीर के सभी भाग सभी जैव कार्यों के लिए पदार्थ प्राप्त करता है और उनका उपयोग करता है। तो फोर्थ ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। पोषण की स्थिति का वर्गीकरण किया जाता है इस रूप में। तो फ्रेंड्स, फोर्थ ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा, अनुकूलतम और अल्पतम। पुष्टिकर पदार्थ ऊर्जा की आपूर्ति नहीं करते, बनाते और मरम्मत नहीं करते, शरीर की प्रक्रियाओं को नियंत्रित नहीं करते, बीएमआर नियंत्रित नहीं करते। तो फ्रेंड्स, इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा पुष्टिकर पदार्थ ऊर्जा की आपूर्ति नहीं करते, बल्कि शरीर की रोगों से रक्षा करते हैं। खाद्य ऊर्जा की कृतिक या क्रिटिकल इकाई दिखाई जाती है ऐसे one ratio four into B M R. तो सेकंड ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। बी एम आर का फुल फॉर्म होता है बेसल मेटाबॉलिक रेट। हमारे शरीर के कुल भार का कितना प्रतिशत जल से बना हुआ है? तो फ्रेंड्स, इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा सिक्सटी टू परसेंट, साठ से सत्तर के बीच होता है। संदर्भ व्यक्ति की आयु वर्ष होती है। तो फ्रेंड्स, संदर्भ व्यक्ति की आयु वर्ष क्या होती है? जैसे युवावस्था और प्रौढ़ावस्था के बीच जो सक्रिय अवस्था होती है उसे हम संदर्भ व्यक्ति की आयु वर्ष बोलते हैं। तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा सेकंड ऑप्शन बीस से उनतालीस वर्ष। संस्तुत आहारीय अंतर्ग्रहण इससे प्रभावित होता है। कार्यस्थल, पारिवारिक, सामाजिक स्थिति, पारिवारिक आकार, शारीरिक आकार। तो फ्रेंड्स, इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा पारिवारिक आकार। थर्ड ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। एक संतुलित आहार में ऊर्जा अधिकांशतः प्राप्त होती है। तो थर्ड ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा अनाजों और बाजराओं से। अनाज का एक एक्सचेंज देता है, अनाज का एक एक्सचेंज देता है पचास कैलोरी। वसा को पचाने के लिए आवश्यक एंजाइम लिपेज पाया जाता है। तो लाइपेज जो है पाया जाता है अग्नाशयी रस। फ्रेंड्स, वैसे आमाशय से भी लाइपेज का स्रावण होता है। एक प्राथमिक चिकित्सा देने वाले व्यक्ति को ऐसा नहीं करना चाहिए। किसी अन्य व्यक्ति द्वारा बांधी गई पट्टी को खोलकर चोट की जांच करना। फोर्थ ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा, ऐसा नहीं करना चाहिए। एक वयस्क व्यक्ति की धड़कन की औसत दर है बहत्तर बार प्रति मिनट। वह स्थिति जिसमें प्राथमिक चिकित्सा देने वाले को उच्चतम प्राथमिकता देनी चाहिए है। तो फ्रेंड्स, इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा स्राव अवरोध। वयस्क के लिए सामान्य रक्तदाब है, रक्तदाब को बीपी बोलते हैं, ब्लड प्रेशर। सेकंड ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा नब्बे से एक सौ बीस, साठ से पचासी। खुले घावों के लिए प्राथमिक चिकित्सा देते वक्त घुसी हुई वस्तुओं को निकालना चाहिए। फर्स्ट ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। पट्टियों को वर्गीकृत किया जाता है इनमें। फर्स्ट ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा त्रिकोणीय और गोल लिपटी पट्टियाँ। एक व्यक्ति जिसके कपड़ों में आग पकड़ ली हो की मदद के लिए हमें नहीं करना चाहिए यह। उस व्यक्ति को चारों ओर दौड़ाना। सेकंड ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा, उस व्यक्ति को चारों ओर दौड़ाना नहीं चाहिए। निम्नलिखित में से कौन एक कैल्शियम का अच्छा स्रोत है? तो इसका थर्ड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा दूध। दूध में इसकी कमी होती है, विटामिन सी, थर्ड ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। कोणीय मुख शोध स्टेटोमाइसिस होता है कि इसकी कम, इसकी कमी के कारण थियामाइन, रिबोफ्लेविन, फॉलिक अम्ल, बायोटिन। तो फ्रेंड्स जो थियामाइन या थायमिन बोलते हैं, बी वन का रासायनिक नाम है, और राइबोफ्लेविन या रिबोफ्लेविन विटामिन टू का रासायनिक नाम है, और फॉलिक अम्ल जो है ये विटामिन नाइन का रासायनिक नाम है, और बायोटिन बी सेवन का रासायनिक नाम है, विटामिन बी सेवन का। तो फ्रेंड्स इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा सेकंड ऑप्शन राइबोफ्लेविन। कोणीय मुख शोथ स्टेटोमेट्रिसिस होता है राइबोफ्लेविन की कमी के कारण। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मंदाग्नि डाइसेप्सिया का अर्थ है, तो इसका फोर्थ ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा बदहजमी। पाइका खाने की इच्छा करने वाली गर्भवती महिला में किसकी कमी होती है? तो ये होती है आयरन की, आयरन की कमी होती है। निम्नलिखित में से किसमें गाइट्रोजेनिक घटकें नहीं होती हैं? तो शलजम में। निम्नलिखित में से किस अनाज के प्रति 100 ग्राम में अधिक प्रोटीन होता है? तो ये होता है ज्वार में। थर्ड ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। I C M R nineteen eighty nine खाद्य ग्रुपों के अनुसार राजमा किस ग्रुप में है? ग्रुप सेकंड। सेकंड ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। फलियों के अंकुरण से क्या होता है? फलियों के अंकुरण से, फलियों के अंकुरण से विटामिन सी की मात्रा बढ़ती है। फोर्थ ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। ब्रान किसका एक अच्छा स्रोत है? तो फर्स्ट ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा कार्बोहाइड्रेट और प्रोटीन का। लाल ताड़ के तेल में होता है विटामिन ई। फोर्थ ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। शर्करा को वर्गीकृत किया गया है इस रूप में गैर विकारी खाद्य। निम्नलिखित में से किसका प्रतिशत दूध अधिक होता है? किसका प्रतिशत दूध अधिक होता है? कार्बोहाइड्रेट का। थर्ड ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा।
निम्नलिखित में से किस एक घटक का प्रभाव भोजन की पसंद पर नहीं पड़ता है? तो ये मीडिया है, मीडिया का भोजन की पसंद पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। सीधे भाप से पकाना डायरेक्ट स्टीमिंग पकाने की एक विधि है जिसमें क्या किया जाता है? गर्म करने की अप्रत्यक्ष विधि है। सीधे भाप से पकाना क्या है? गर्म करने की एक, अब देखिएगा इसमें गर्म करने की अप्रत्यक्ष विधि, फोर्थ ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। किण्वन बढ़ता है, प्रोटीन की मात्रा, कार्बोहाइड्रेट की मात्रा, वसा की मात्रा, विटामिन सी की मात्रा। तो फ्रेंड्स इसका करेक्ट हो जाएगा विटामिन सी की मात्रा, फोर्थ ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। खाद्य पदार्थों को बोतल बंद, डिब्बा बंद और पैकेजिंग करने से उस खाद्य पदार्थ के किस घटक को बहुत कम कर दिया जाता है? तो फ्रेंड्स इसका करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा? वायु की उपलब्धता। थर्ड ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। खाद्य संरक्षण की निम्नलिखित में से किस विधि में एंजाइमें विकृत हो जाती हैं? तो फ्रेंड्स इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा निर्जलीकरण। थर्ड ऑप्शन इसका करेक्ट है। ज्ञान है, ज्ञान क्या है? मानवीय स्रोत है। गर्भावस्था के दौरान भोजन का अतिरिक्त हिस्सा होता है। तो फ्रेंड्स इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा पचहत्तर ग्राम। थर्ड ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। सोलह से अट्ठारह वर्षों की किशोरावस्था की लड़कियों के लिए प्रोटीन का संस्तुत दैनिक हिस्सा होता है ग्राम प्रतिदिन। तो कितने ग्राम प्रतिदिन? पचास ग्राम प्रतिदिन। फर्स्ट ऑप्शन इसका करेक्ट है। ज्वर के दौरान देना चाहिए। ज्वर के दौरान कैसा खाद्य पदार्थ देना चाहिए? सरलता से पचने वाला खाद्य पदार्थ। फोर्थ ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। दूध में मिलावट की जांच किस यंत्र से होती है? तो दूध में मिलावट की जांच लैक्टोमीटर से होती है। थर्ड ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। ओ आर ओ आर एस घोल में जल के प्रति लीटर में साधारण नमक, सोडा बाइकार्बोनेट और पोटेशियम क्लोराइड की क्रमशः कितनी मात्राएं ग्राम में होती हैं? Three point five, two point five और वन पॉइंट फाइव। फर्स्ट ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। टाइफाइड किस माध्यम से फैलता है? स्पर्श, वायु, जल और आहार, वैयक्तिक स्वच्छता में कमी। तो फ्रेंड्स ये फैलता है जल और आहार द्वारा। टाइफाइड जो है जल और आहार के माध्यम से फैलता है। खेसारी दाल के कारण होता है।
तो फ्रेंड्स, खेसारी दाल के कारण क्या होता है? लैथरिज्म। फोर्थ ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। मिलावट करने वाले निम्नलिखित में से किस कारण आंशिक या पूर्ण अंधापन के साथ ही हृदय के लिए भी नुकसानदेह होता है? थर्ड ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा, आर्गेमोन तेल। एफपीओ मानक चिन्ह है इसकी गुणवत्ता के लिए। तो फ्रेंड्स, इसका करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा? एफपीओ मानक चिन्ह है जैम की गुणवत्ता के लिए। पारिवारिक सदस्यों के लिए सिलाई बुनाई, सिलाई और बुनाई करने वाली एक पत्नी उदाहरण है इसकी। तो वास्तविक प्रत्यक्ष आय इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस प्रकार का लेखा भविष्य के लिए योजना बनाने में सहायक होता है? तो मासिक लेखा। किस प्रकार के बैंक खाते में धनराशि एक निश्चित अवधि के लिए जमा की जाती है? तो सावधि जमा लेखा। फोर्थ ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम कब प्रभाव में आया? तो फ्रेंड्स, कब प्रभाव में आया? 1986 में। थर्ड ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन नम्यता दर्शाता है? वक्र रेखाएँ। निम्नलिखित में से कौन सा रंग गौरवशाली, प्रभावशाली और संपन्न माना जाता है? तो ये है बैगनी। सेकंड ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा, बैगनी। टुकड़ों को जोड़कर जब एक वस्त्र बनाता है तो उसे इस रूप में वर्गीकृत किया जाता है, सजावटी। थर्ड ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। एक अभिकल्प डिजाइन या परिधान के अंदर की सभी संधियों के बीच के संबंध को कहा जाता है। क्या कहा जाता है? अनुपात। फोर्थ ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। अधिकांश लोग कपड़े में इस गुण को देखते हैं, आरामदायक। थर्ड ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा कपड़ा तौलिया के लिए उपयुक्त होता है? सूती। फर्स्ट ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। कपड़ों की खरीदारी के लिए दिन का कौन सा समय उपयुक्त होता है? दोपहर बाद। सेकंड ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। एक शिशु सहारा लेकर बैठना आरंभ करता है किस आयु में? तो फ्रेंड्स, इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा छः से सात महीना। जन्म के समय एक भारतीय बच्चे की औसत ऊंचाई होती है पचास सेंटीमीटर। किस उम्र के बच्चे का आरंभिक वजन दुगना हो जाता है? तो फ्रेंड्स, किस उम्र के बच्चे का आरंभिक वजन दुगना हो जाता है? छः माह के। दांतों के प्राथमिक सेट दूध के दांतों में कितने दांत होते हैं? बीस दांत। बजट सफल होता है आय व्यय के सही संतुलन से। फर्स्ट ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। एमएमआर का टीका कितने माह में दिया जाता है? पंद्रह माह में। एमएमआर मम्स, मीजल्स और रूबेला।
ये एम एम आर की फुल फॉर्म हो गई, mumps measles rubella. Influenza influenza कैसे फैलता है, किसके द्वारा फैलता है, ये पूछा गया है। तो इन्फ्लुएंजा नज़दीकी संबंध और हवा के माध्यम से एक दूसरे में संक्रमण होता है। बचत के लिए धन का उपयोग कैसे किया जाना चाहिए? बचत के लिए बचत के लिए धन का उपयोग किया जाना चाहिए बीमा पॉलिसी में लगाना। फोर्थ ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। बाह्य सज्जा में महत्वपूर्ण है। बाह्य सज्जा में क्या महत्वपूर्ण है? रंग। जेक सेकंड ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। जेकार्ड की बुनाई में, जेकार्ड की बुनाई जेकार्ड की बुनाई में कपड़े पर बड़े सुंदर डिजाइन बनाए जा सकते हैं। सेकंड ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। जेवल पानी काम आता है, तो जेवल वाटर के बारे में पहले भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। कपड़े के दाग छुड़ाने के लिए काम आता है। थर्ड ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। फ्रेंड्स, वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा, इसलिए इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। तो वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आपको वीडियो की नोटिफिकेशन तुरंत मिल जाए।